तो क्या आप भी चाहते हैं कि आपका सिस्टम भी आपको कुछ इसी तरह से ग्रीट करें जब भी वो टार नो नो तो आप बिल्कुल सही जगापे आए नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है प्रभ्जयोत और आप देख रहे हैं अपने सिस्टम पर अपने सिस्टम पर अपने सिस्टम पर अपन कर सकते हैं और यहाँ पर टाइब करके नोट पैड को और यहां पर कुछ लाइन लिखने वाल हूँ आप सिंपली फोलो किजिए उन लाइन को और यह बिल्कुल के सेंस्टिव होने वाली है तो अगर आप देख के लिख रहे हैं तो आप ध्यान रखे हर एक अल्फाबैट का जो ही मैं यहां पर टाइप कर रहा हूँ और यहां पर आप इंवर्टर कोमाज में जो भी लिखंगे आपका सिस्टम आपको उसी तरह से ग्रेट करेगा फोर एग्जैंपल मैंने लिख दिया Hello Sir Welcome to your system तो मैं चाहता हूँ कि जब भी मेरा सिस्टम टरन ओन हो मुझे कुछ इस तरह का वोईस फीडबेक मिले तो चलिए सबसे पहले इस फाइल को सेव कर लेते हैं तो simply मैं क्लिक करता हूँ सेव पर और देन चलते हैं डेक्स्टॉप में और डेक्स्टॉप में इस चीज का घ्यान दिखे कि जब आप इसे सेव करोगे तो बिल्कुल सेम फोलो करना जैसे कि मैं यह आप लिखने वाला हूँ तो सबसे पहले आपने इंवर्टेट कोमा को स्टार्ट कर लेना है और आ और सेंपली एंटर कर देना है तो जैसे ही आप इस पर्टिकॉल फाइल को सेव करोगे तो फॉर एक्जेंपल में आपको दिखा दो तो अपने डेक्स्टॉप पर तो यहां पर यह वैलकम नाम से सेव हो चुकी है तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करता हूँ आपको इस तरह का फीडबेक सुनने को मिलेगा तो यह तो हमने क्लिएट कर ली फाइल अब देखते हैं कि हम कहां पे इस पर्टिकॉल फाइल को प्लेज कर सकते हैं तो सिंपली क्लिक कर जिए रन कुमान पे और यहां पे हमने एंटर करना है शेल डबल कॉलन सेटप स्टार्टब तो चलिए अब इसे सेव करते हैं तो सिंपली रन कुमान को ओपन कर लीजिए और यहां पे लिखना है हमें शेल डबल कॉलम स्टार्टप तो स्टार्टप लगके जैसे ही आप एंटर करोगे आपको पास यहां पे एक स्टार्टप नाम का फोल्डर ओपन हो जाएगा तो आपने सिंपली इस वाले फोल्डर का एक शॉर्टकट क्रियेट करना है जैसे कि मैं यहां पे कर रहा हूं या फिर आप डिरेक्टली कॉपी पेस्ट भी कर सकते हैं तो रिमेंबर रखिए कि जो आपके पर्टिकुलो प्लेस में सेव रहेगी फाइल उसका शॉर्टकट ही किझे यहां पर ताकि जब भी हमें एडिटिंग करनी है तो हम उस पर्टिक्लो फोल्डर में कर पाए और वो सारी एडिटिंग हमें यहीं पर देखने को मिल जाये तो मैं संपली इस शॉर्टकट को मूव कर देता हूं इस पर्टिक्लो प्लेस में और दैट सिट हमारा काम यहां पर done हो गया तो जैसे ही आप अपने सिस्टम को restart करोगे आपको कुछ इसी तरह का feedback देखने को मिलेगा जिस तरह आपने इसको setup किया है तो अगर आप modification करना चाहिए तो आपको direct से shell में जाके startup में open करने की चूर्ट नहीं है आप simply इस welcome पे right click करके यहां से से directly edit कर सकते हैं और जो जे voice है इसको अपने requirement के according customers set कर सकते हैं तो चलिए आज के इस tutorial में इतना ही मिलते हैं next tutorial में कुछ नए tricks के साथ इस वीडियो को like करें latest technical videos देखने के लिए हमारे channel A2IT online को subscribe करें bell icon को दबाना ना भूलें